Hello everyone, welcome back to Jazzy's kitchen. आज मैं आप लोगों के लिए लेके आई हूँ एक बहुत ही मज़ेदार सी चटपटी सी रेसिपी। तो आज हम बनाने वाले हैं keri Ka Achar, इंस्टेंट अचार बनाने वाले हैं। फटाफट से बनाएंगे और दाल चावल के साथ खाएंगे। तो बस आठ से दस मिनट में रेडी करेंगे ये रेसिपी। तो चलिए फटाफट से चलते हैं मेरे साथ मेरी किचन में और स्टार्ट करते हैं। तो चलिए जी, हम आ चुके हैं अपनी किचन में और हमने ले ली है यहाँ पर आधा किलो कैरी। और कैरी को हमने अच्छे से धो के अच्छे से वाइप कर लिया। वाइप करके हमने उसे बारीक टुकड़ों में काट लिया है। तो अब हम स्टार्ट कर रहे हैं पिकल बनाना। तो सबसे पहले हमने कैरी में डाल दिया है एक टेबलस्पून हल्दी पाउडर। इसके साथ ही साथ हम यहाँ पर डालेंगे डेढ़ से दो टेबलस्पून नमक, आप अपने हिसाब से भी ले सकते हैं। और इसके साथ ही साथ अब हम यहाँ पर डालेंगे लाल मिर्च। तो आधा चम्मच टीस्पून हम यहाँ पर डालेंगे लाल मिर्च का पाउडर। तो चलिए हमने यहाँ लाल मिर्च भी डाल दी है। अब इसके साथ ही साथ मैंने यहाँ पर मेथी दाना लिया था और मेथी दाना को मैंने अच्छे से धीमी आंच पर भून कर उसको क्रश कर लिया है। तो वो भी हम यहाँ पर एक टेबल स्पून डाल दे रहे हैं। और इसके साथ ही साथ एक टीस्पून हम यहाँ पर डालेंगे कश्मीरी लाल मिर्च का पाउडर, इससे कलर बहुत ही बेहतरीन आता है। और यहाँ पर हम डाल रहे हैं डेढ़ टेबल स्पून सौंफ का पाउडर। हरी सौंफ को मैंने भून कर पीस लिया है, कोर्सले ग्राइंड कर लिया है, वो हम यहाँ पर डाल देंगे। और हाफ़ टी स्पून हमने यहाँ पर डाली है कलौंजी यानी मंगरोलियन सीड्स। और इसके साथ ही साथ दो से ढाई टेबल स्पून हम यहाँ पर डाल रहे हैं कोर्सले ग्राइंड धनिया, जिसको भुना हुआ धनिया पाउडर, जिसको हमने कोर्सले ग्राइंड कर लिया था। तो अब इन सभी चीज़ों को हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे और अच्छे से पूरी आ, मसाले को मिला लेना है ताकि कोई भी कैरी छूटे नहीं और अच्छे से मसाले इसमें मिक्स हो जाएं। तो चलिए हमने इसको मिक्स कर लिया है। अब हम करते हैं इसके आगे का प्रोसेस। तो चलिए जी, नेक्स्ट प्रोसेस के लिए हमने यहाँ पर ले लिया है एक पैन और पैन में डालेंगे हम one fourth cup mustard oil. मैं यहाँ मस्टर्ड ऑयल ले रही हूँ क्योंकि मेरे यहाँ तो अचार में मस्टर्ड ऑयल बहुत पसंद करते हैं। आप चाहें तो आप कोई और भी कुकिंग ऑयल ले सकते हैं, कोई इशू नहीं है इसमें। तो मैं मस्टर्ड ऑयल को अच्छे से कर लूँगी गर्म जब तक कि इसमें धुआं ना आने लगे। तो चलिए हमने मस्टर्ड ऑयल को कर लिया है गर्म। देखिए हमारा ऑयल अच्छे से गर्म हो गया और बहुत ही अच्छे से धुआं दे रहा है। तो बस इसी स्टेज पे हमें चाहिए। और इसमें हम डालेंगे करी पत्ता। तो हमने यहाँ पर बारह से पंद्रह पत्ते करी पत्ते के ले लिए थे जो कि हमने इसमें डाल दिए हैं। करी पत्ता गीला था इसलिए बहुत छींटे उड़ी। इसके साथ ही साथ अब हम यहाँ पर डालेंगे one teaspoon mustard, black mustard जो होती है, मैंने यहाँ बारीक वाली ली है, आपके पास मोटी वाली हो तो वो भी ली जा सकती है। इसके साथ ही साथ हम यहाँ पर डालेंगे आधा चम्मच हींग। ये बिल्कुल ही ऑप्शनल है। हींग वैसे तो आम के अचार में बहुत ही बढ़िया लगती है, बट अगर आप इसे स्किप करना चाहते हैं तो आप कर सकते हैं। और अब हमने फ्लेम को कर दिया है ऑफ और हमने जो कैरी को मसाला लगा के रखा था वो हम इसमें डाल देंगे। कैरी को हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे ऑयल और मसालों के साथ।
तो बस फ्लेम को ऑफ़ कर देना है, फ्लेम को बिल्कुल भी जलता हुआ नहीं रखना है क्योंकि ऑयल हमारा ऑलरेडी गर्म है। तो वो जो कैरी है वो उसी के सेक में, उसी की जो आँच है उसमें ही ये अच्छे से मिक्स हो जाएगी और हल्की सी सॉफ्ट भी हो जाएगी। तो चलिए हमारा आम का इंस्टेंट अचार बिल्कुल तैयार है खाने के लिए। देखिए कितना चटपटा, कितना डिलीशियस लग रहा है ना। तो बस अब हम इसे शिफ्ट कर लेते हैं एक बोल में, क्योंकि पैन की हीट से ये ओवर कुक ना हो, ज़्यादा ना सॉफ्ट हो जाए, इतनी हीट बहुत थी इसके लिए। तो चलिए हम इसे एक बोल में शिफ्ट कर लेते हैं। तो देखिए हमने इसको एक बोल में शिफ्ट कर लिया है और पाँच से दस मिनट के लिए हमने इसको ऐसे ही छोड़ दिया था ताकि ये पूरी तरह से ठंडा हो जाए। तो देखिए अचार हमारा बिल्कुल अच्छे से ठंडा हो चुका है। तो बस हम इसे शिफ्ट कर लेंगे किसी कांच के जार में या फिर आप किसी कंटेनर में इसको डाल के स्टोर कर सकते हैं। बस कंटेनर अच्छे से धुला हुआ और सूखा हुआ होना चाहिए। तो बस हमारा अचार कैरी का बिल्कुल रेडी है इंस्टेंट। आप बनाएं, खाएं, इंजॉय करें और अपने फैमिली फ्रेंड्स को भी इंजॉय कराएं। तो गाइज़ आपको अगर मेरी ये रेसिपी अच्छी लगती है तो मेरे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और इसे अपनी फैमिली फ्रेंड्स के साथ शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। और बेल आइकॉन का बटन ज़रूर हिट करें जिससे मेरे नए वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहेगी, वो भी बिल्कुल फ्री में। मैं आपसे जल्द ही फिर मिलूंगी एक नए वीडियो के साथ। तब तक के लिए tata, bye bye, take care.